पनोती बहु किसी की वज़स से अगर कोई काम रुपता ही चला जाता है तो लोग उसे पनोती कहने लगते हैं अरे आज हम लोगों की जूस की फैक्टरी का माल ट्रक में लद कर शेहर जा रहा है डिलिवरी होते ही पेमेंट भी आ जाएगी लागों रुपय का माल है लेकिन थोड़ी ही देर में रितु का पती दोहरता हुआता है पिताजी पिताजी वो जूस से बरा ट्रक पलट गया सारो जूस पास की नाली में बह गया ये भगवान तेरी शादी के बाद ये पहली बार ऐसा हुआ है मैं तो बोल ही रहा था कि इस लड़की की कुंडली बन वालो देखा आए दिन नुकसान बिचारी रितु पर्टे के पीछे से ससुर की बात सुन रही थी लेकिन करती भी तो क्या कहती भी तो क्या अरे रितु क्यों दास होती हो मुझे भरोसा है तुम ही मेरे घर की लक्ष्मी हो अई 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 अरे मेरे पैर में चोड लग गई है रितु सरा चल डाक्टर को दिखाते है रितु सास के साथ डाक्टर की घर जाही रही होती है कि उसका पैर भस जाता है और वो सास पर गिर जाती है हाई रे पहले सी पैट उटाता अब उपर से बेरे उपर गिर गई बगवार उठा ले मुझे बगवार कोई उठाऊ तो मुझे हाँ सासुमा लाइए हाती जी यहां बैठिए मैं पानी लेकर आती हूँ हाई रे अब तो डाक्टर भी चला गया होगा अरे इस लड़की के कारण पता नहीं मैं अपने बैरों पर कड़ी भी हो पाऊंगी कि नहीं मा बहुत घबराट हो रही है कल मेरी अपनी खुद की फैक्टरी शुरू होने वाली है पता नहीं कैसा रहेगा मेरे लिए बिजनस आरे क्यों नहीं पेटा अच्छा होगा इतनी लगन और महनत जो की है तुने पस तेरी बीवी का मन हुस साया ना पड़े आरे जब से आई है कुछ ना कुछ मन हुस होता ही चला जा रहा है कैसी बात करी हो मा एक तो वो अपना घर परिवार छोड़कर हमारे लिए यहां आई है और तुमों की फैर दिन बेखते हैं और एक दिन निकल इस घर से मैं कहती हूँ निकल जब से या लोड़की मेरा घर की बहु बनी है हर जगा घाटा हर जगा नुकसान कभी सास का पैर तूट रहा है तो कभी जूस का ट्रक ही गिर जा रहा है अर आप तो हादी ही हो गई मेरे बेटे का इतना भारी एक्सिडेंट की वो को मा में चला गया वो तो शुक्र है कि जान बच गई आप तो रीतू को भी लगने लगता है कि वो मनहूस है वो चुपचाप घर छोड़कर निकल जाती है चलते चलते रीतू एक जंगल में जूपड़ी में पहुँच जाती है जहां एक साधू तपस्या कर रहे होते हैं आगए बेटी क्यों परिशान होती है ये तो जीवन का नियव है इंसान हमेशा नकारात्मक चीजों को ही सुनता देखता और समझता है किसी के अच्छाई उसे नजर ही नहीं आती आपने मुझे बेटी कहा है तो शरण भी दे दीजे बापा मैं आपका सारा काम कर दिया करूँगी बस आपकी जीवन में मेरे जैसे बेटी की वज़े से कुछ बुरा ना हो साधू आख बन करके मुस्कुराता है और रितू उनके घर की बेटी बन जाती है साधू खाना खाने जाता ही है कि खाना रितू के हाथ से गिर जाता है और वो खाना बिल्ली खा जाती है बिल्ली उस खाने को खाती ही मर जाती है नहीं पिताजी मैंने काने में जहर नहीं मिलाया मुझे इस बात का पता नहीं पिताजी मैं ये बात जानता हूँ खाने में जहर का मिलना और इस खाने का गिरना ये तो पहले से ही तै था इसमें तुमने कुछ नहीं किया है बेटी रितु समझ नहीं पाती कि क्या हो रहा है वो रोने लगती है और सादु को अपनी सारी कहानी सुना देती है कि कैसे उसके ससुराल वालों ने उसे पनूती मान लिया था सादु मुस्कुरा कर कहता है बेटी क्या चाहती हो तुम क्या तुम जीवन भर यहां रहना चाहती हो या फिर अपने ससुराल जाना चाहती हो पिता जी मैं ससुराल जाना चाहती हो क्योंकि वहां मेरी जरूरत है मैं चाहती हो कि मेरे ससुराल वाले मुझे पनौती यानि कि मन्होस ना समझे उन लोगों को पता चले कि मैं उन लोगों का फला ही चाहती हूँ ठीक है बेटा, ऐसा ही होगा, तो कल मेरे साथ चलना दोनों अगले दिन रितु के ससुराल जाते हैं जहां सादु के साथ रितु को देख कर सास कहती है अरे वाहरे करम चली, हम लोगों के घर में तुफान लाकर चैन ना मिला तुझे जब जादु टोटका करने के लिए ये बाबा बाबा बुला किर किसी को लेकर आई है नाना माजी, ये तो मेरे धरम के पिता जी है, मुझे ससुराल बापस छोड़ने आये है ये तो बस पिता का धरम निभा रहे है, इन्हें कुछ मत कहिए वाजिवा, चार महिने बाद आज ही अपने पैरों पर खड़ा हुआ हूँ और ये मन्हुस फिर से आ गई, इस बार के जान लेकी जाएगी अरे मेरी भी सिर्फ टांग में फ्रेक्चर था अब ये आ गई है तो पका टांग काट नहीं पड़ेगी रीतू के नए साधू पिता सबकी बात गौर से सुन रहे थे फिर वो बोल पड़ते हैं मैं आप लोगों को कुछ दिखाना चाता हूँ वो साथ में गोला लाये थे उस गोला में वो सबको कुछ दिखाते हैं वो दिन दिखाते हैं जब जूस से भरा ट्रक गिरता है पास के कुछ जानवर उस गिरे जूस को पीते हैं और वही मर जाते हैं देखो, इस जूस में तुम्हारे फैक्टर के मैनेजर ने जहर डाला था, अच्छा हुआ वो ट्रक गिरा वन्ना पूरा परिवार जीवन भर के लिए जेल में होता, है भगवान तब तो न जाने कितने लोगों की माथ हो जाती इस जूस को पी कर, शुक्र है भगवान का अनो जिद्धी, सभी रितु की तरफ देखते हैं, बाबा, मैं तो मन्हूस नहीं हूँ, शुक्रिया बाबा, मेरे मन में जीवन भर का बोच रहता, कि मैं इन लोगों की दुख्का कारण तो नहीं, नहीं नहीं बेटा, मन्हूस तो इश्वर किसी को नहीं बनाता, हर चीज का ए पाफ कर दे बेटा, रितु को ससराल में छोड़ बाबा, वापस चले जाते हैं, अभी दस दिन भी नहीं हुए, और सासुमा को उसका दफ्तर जाना खटकने लगा, आते जाते वो उसे सुनाती ही रहती है, आ गई महारानी, आपकी सेवा में क्या लेकर आएं, प्रणाम सास सुमा, बैस अभी खाना तयार करती हूँ, सब साथ में खाना खाएंगे, आरे इतना इंतजार तो कर बाएं,